हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम कवर करेंगे RNA यूकैरियोट्स में। RNA बोले तो राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो डियर स्टूडेंट्स, जो RNA है यूकैरियोट्स के अंदर, जो RNA है वो मेनली थ्री टाइप का होता है। ओके, कौन कौन से तीन टाइप होते हैं? One is mRNA, that is messenger RNA, हम ऑलरेडी इसको कवर कर चुके हैं। tRNA that is transfer RNA, and one is rRNA, ribosomal RNA। ये तीन जो हैं ये मेन टाइप है बच्चों RNA के। अब RNA के केस में कुछ और टाइप भी होते हैं RNA के, जो उतने मेन तो नहीं है बट फिर भी उनको भी कई जगह पे स्टडी किया जाता है। सो वो अदर टाइप है, एक है sRNA। sRNA का मतलब है small nuclear RNA। Okay, one is siRNA, that is small interfering RNA. Then one is miRNA, that is micro RNA. तो ये भी कुछ RNA के टाइप्स हैं। अब हम स्पेशली हमारा आज का जो फोकस है वो रहेगा tRNA के ऊपर। तो tRNA स्टार्ट कर लेते हैं। अब सबसे पहले मैं tRNA के बारे में कुछ बेसिक बातें बताता हूं, फिर हम इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे। तो देखिए, tRNA के अंदर हमें पता है कि जो भी जेनेटिक मटेरियल होता है या RNA DNA होता है उनके अंदर nucleotides होते हैं, ठीक है। तो tRNA के अंदर बेसिकली 76 से लेकर के 90 न्यूक्लियोटाइड इसमें होते हैं। अमंग ऑल RNA जो tRNA है ये स्मॉलेस्ट RNA है। एक छोटी सी इंफॉर्मेशन और आपको ध्यान रखनी है कि इसको बनाता कौन है। जैसे कि mRNA के केस में मैंने आपको बताया था कि mRNA को जब ट्रांसक्रिप्शन होता है तो RNA पॉलीमरेज 2 बनाता है, बट tRNA को बनाता है RNA polymerase 3। So it is made by RNA polymerase 3। ये तीन पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। अब बनाते हैं इसका स्ट्रक्चर और फिर करते हैं स्ट्रक्चर को explain. So its basic structure appears like this.
सो tRNA कुछ इस तरह का दिखेगा, ठीक है। ये वाला जो है इसको बोलते हैं थ्री प्राइम हाइड्रोक्सिल एंड, और इधर साइड का है फाइव प्राइम। अब कुछ लोकेशंस पे इसमें बॉन्डिंग भी हो जाती है, जहाँ पे मान लो कि जो कॉरस्पॉन्डिंग या आप बोल सकते हैं कॉम्प्लीमेंट्री नाइट्रोजन बेस अगर एक दूसरे के सामने आ जाते हैं तो ये कई जगह से बॉन्डिंग कर लेता है, like this, like this, okay. तो इस टाइप की ये शेप बन जाती है और इसमें ये तीन जो है ये मेन लूप होती है। अब इन तीनों लूप को हमें समझना है, ये हमें इनके न्यूक्लियोटाइड्स दिखा देते हैं एक बार के लिए। ओके, सबसे पहले हम बात करते हैं थ्री प्राइम हाइड्रोक्सिल ग्रुप के बारे में। ये वाली जो लोकेशन है यहाँ पे ऊपर की तरफ है, आप बोल सकते हैं खास तरह का, अ, न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस हमेशा, अ, प्रिजर्व रहती है, that is C C A. हमेशा थ्री प्राइम हाइड्रोक्सिल के नीचे ये लिख-, मिलेगी। अगर थ्री प्राइम की तरफ से हम इसको रीड करेंगे तो ये है ए सी सी, और इस सीक्वेंस पे amino acid बाइंड होते हैं। So basically it is amino acid binding site, it is amino acid binding site. जैसा कि हमने बोला कि जो tRNA है, tRNA को हम transfer RNA बोलते हैं। क्यों बोलते हैं transfer RNA? क्योंकि जो tRNA वो amino acid को ट्रांसफर करता है। कहां से? साइटोप्लाज्म से उठाएगा amino acid को और राइबोज, जो ribosome होता है जिसके अंदर प्रोटीन सिंथेसिस होना है वहां ribosome तक लेके जाएगा। तो amino acid का ट्रांसफर करता है, तो ये अपने सिर पे उठा लेता है amino acid को और वहां तक लेके जाता है। तो कहां पे अटैच होता है amino acid? Three prime hydroxyl group पे जो सीक्वेंस है ये स्पेशल लोकेशन पे amino acid बाइंड होता है, ठीक है। tRNA जो है, tRNA को हम, ये यहाँ पे मैं आपको बताना भूल गया, tRNA को हम soluble RNA भी बोलते हैं। Now back to the diagram. एक लूप हमने कर लिया, सॉरी एक एंड हमने कर लिया। अब बात करते हैं इस लूप के बारे में। स्टूडेंट्स, इस लूप को हम बोलते हैं टी लूप या GTPCG loop. This loop is called T loop या इसी को बोलते हैं GTPCG लूप।
Okay, so T loop क्यों बोलते हैं? First of all why this loop is called T loop, because इसके अंदर थाइमिन होता है, थाइमिडीन होता है। तो वो टी नॉर्मली हमें पता है कि RNA के अंदर क्या क्या चीजें होती है, ए यू जी सी, ठीक है, टी नहीं होता है RNA के अंदर, लेकिन यहाँ पे जो टी है तो वो क्या है, एक तरह का एक्सेप्शन है, ठीक है, नॉर्मली तो नहीं होता है बट है तो हम क्या बोलेंगे, एक्सेप्शन है, और इसीलिए हम इस लूप को टी लूप बोल देते हैं। G T P C G loop क्यों बोलते हैं, टी का मैंने फंडा बता दिया। अब यहाँ पे पी देखिए, ये पी क्या है, पी का मतलब होता है pseudo uracil, pseudo uracil. Now what is pseudo uracil? Basically जब यूरासिल के ऊपर कोई एंजाइमेटिक एक्टिविटी होती है तो ये बन जाता है pseudo uracil. So it is made by enzymatic activity over uracil. Concept clear है कि यूरासिल के ऊपर जब कोई एंजाइम एक्ट करता है तो उसको मॉडिफाई कर देता है और जो नया या जो स्ट्रक्चर बनता है मॉडिफाइड स्ट्रक्चर, उसको बोलते हैं स्यूडो यूरासिल। तो स्यूडो यूरासिल के लिए हमने पी लिखा है बीच में। So this complete loop is called G T P C G loop. Function क्या है? फंक्शन से पहले एक चीज ध्यान रख लीजिएगा आप कि जो टी लूप होती है वो थ्री प्राइम एंड की तरफ होती है। देखो इस साइड है थ्री प्राइम हाइड्रोक्सिल ग्रुप और इसी साइड है हमारी टी लूप। सो कहाँ पे है ये? It is toward three prime hydroxyl end, ठीक है। नाउ मैंने आपको बोला कि इसका फंक्शन, तो फंक्शन होता है ribosome की रिकॉग्निशन करना। सो इट रिकॉग्नाइज ribosome, कौन से ribosome के पास में जाना है वो टी लूप डिसाइड करती है। टी लूप के बाद में पहले इधर वाली लूप करते हैं, फिर सबसे लास्ट वाली लूप करेंगे हम नीचे वाली। तो ये जो लूप दे रखी है यहाँ पे, इस लूप को बोलते हैं D loop. This is D loop. और डी लूप क्यों बोलते हैं? डी लूप इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर डाई हाइड्रोक्सी यूरासिल है, because it has di hydroxy uracil, ठीक है। लोकेशन की बात करें तो आप डायग्राम में देख ही सकते हैं कि जिस तरफ फाइव प्राइम एंड है उस तरफ ये लूप बनी हुई है, that means it is towards five prime end, ठीक है। अब बात करते हैं इसके फंक्शन की। तो डी लूप क्या करती है, ये रिकॉग्नाइज करती है अमाइनो एसिड को। It recognizes amino acid, मतलब कि देखो इस लोकेशन पे कौन सा अमाइनो एसिड बाइंड होगा, ये कौन डिसाइड करता है, डी लूप डिसाइड करती है। और ये कंप्लीट tRNA इस अमीनो एसिड को उठा के, मान लीजिए इसके ऊपर की तरफ दिखा रखा है, हम बोल देते हैं कि इसने सिर पे उठा रखा है। अब इस अमीनो एसिड को अपने सिर पे उठा के tRNA कहाँ पे जाएगा, ribosome के पास। तो कौन से ribosome, बहुत सारे ribosome होते हैं, तो कौन से ribosome के पास में जाएगा, उसको कौन पहचानता है, टी लूप। तो टी लूप का फंक्शन क्या था, ये ribosome का recognition करती है और डी लूप अमीनो एसिड का recognition करती है। अब बच गई हमारी ये सबसे नीचे वाली लूप। तो बेसिकली क्योंकि नीचे की तरफ है तो इसको हम बोलते हैं लोअर मोस्ट लूप, या इसका असली जो नाम है वो है anticodon loop. This is anticodon loop. Anticodon loop क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे तीन मेन न्यूक्लियोटाइड प्रेजेंट होते हैं ऐसे, ठीक है। और ये anticodon इसलिए होते हैं क्योंकि codon कहाँ पे होता है, anticodon के लिए आपको codon समझना पड़ेगा। तो जो messenger RNA होता है उसके ऊपर होते हैं codon, ठीक है। So let me draw a messenger RNA. मान लीजिए ये है messenger RNA, this is five prime end, for example this is three prime hydroxyl end. तो mRNA के ऊपर न्यूक्लियोटाइड है लाइक दिस। तो यहाँ पे क्या है, ये जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं ना, इनको बोलते हैं हम codon. Codon बेसिकली तीन न्यूक्लियोटाइड का एक ट्रिपलेट होता है, ठीक है। तीन न्यूक्लियोटाइड मतलब कि वन टू थ्री, तो इन तीन का मिलके एक codon बनेगा। और पहला जो codon होता है वो हमेशा होता है A U G. First codon is always A U G, जिसको हम स्टार्ट codon भी बोलते हैं, ठीक है। ए यू जी क्या है हमारा, A U G is start codon. तो जो जब ये mRNA जा करके ribosome में फिट हो जाएगा तो tRNA, सबसे पहले जो tRNA आएगा वो यहाँ पे बाइंड होता है, इस AUG के ऊपर बाइंड होगा। अब AUG पे बाइंड होने के लिए यहाँ पे जो सीक्वेंस चाहिए वो क्या क्या सीक्वेंस होनी चाहिए, आप खुद सोच के देखिए। अगर यहाँ पे A है तो यहाँ पे हमें एंटी कोड क्या होना चाहिए, ये तीन का, मैंने बताया ना तीन का एक कोड बनता है, तो ये बन गया एक, दिस इज वन codon, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट थ्री का नेक्स्ट codon बन जाएगा, अगले थ्री का फिर नेक्स्ट codon बन जाएगा, अगले थ्री का फिर ऐसे तीन तीन के तीन का एक codon होता है, वैसे ही तीन का एक anticodon है। तो ये AUG यहाँ पे जाकर के एक्चुअली ये tRNA इसके ऊपर बाइंड होगा, तो यहाँ पे anticodon क्या बनेगा, पहले देखो ए है तो यहाँ पे हो जाएगा यू, यहाँ पे यू है तो ये हो जाएगा ए और जी है तो सी, यू ए सी यहाँ पे anticodon है, ठीक है, और उसके लिए codon है mRNA के पास में ए यू जी। तो जब translation की प्रोसेस होती है तो ये tRNA amino acid को उठा के लाएगा और अपने इस anticodon की हेल्प से जाकर के codon के ऊपर में ये ऐसे अटैच, ऐसे अटैच हो जाता है, ठीक है। तो codon anticodon का फंडा आई होप कि अब आपको समझ में आ चुका है। बाकी जब आपको translation समझाऊंगा तो आपको और अच्छे से यही चीज़ क्लियर हो जाएगी। सो दैट्स इट, यही था हमारा tRNA का स्ट्रक्चर।